हेलो एवरिवन माई नेम इस दर्मेंदर को और वेलकम तो वर यूटूब चैनल लर्न इंगल बिद दर्मेंशर फ्रेंट्स आज का टॉपिक है वो हमारा simultaneously word का यूज करना इसका यूज हम तब करते हैं जब हिंदी sentence में हमारा ऐसे आजा साथ साथ जैसे कि हम साथ साथ इसकूल जाते हैं हम साथ साथ खाना खाते हैं हम साथ साथ पढ़ते हैं इस तरीके से sentences में हम simultaneously word का use करके हम sentences को बनाते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और example के साथ देखते हैं चलिए देखते हैं हमारा first example है सोनू और आसा जी सांसाथ गाना गाते हैं तो simultaneously सोनू and आसा जी sing a song सहबाग और गौतम ने सांसाथ किरकेट शुरू किया तो simultaneously सहबाग और गौतम स्टार्टेड किरकेट simultaneously word use करने के बाद आगी का sentence grammar के according रहेगा जावेद और सलमा सांसाथ मंच पर नाचेंगे तो simultaneously जावेद और सलमा विल डान्स ओन स्टेज नेहा और नीलू सांसाथ साधी नहीं करेंगे simultaneously नेहा और नीलू वांट मैरी चली कुछ और एक्जांपल्स देखते हैं बच्चे सांसाथ नहीं खिलते थे तो simultaneously चिल्डरन डिडेंट प्ले मा और बहन सांसाथ पूजा नहीं करती है simultaneously mom and sister don't worship क्या भारत और पाकिस्तान सांसाथ ब्यापार करते हैं simultaneously do India and Pakistan do business अब यहाँ पर do क्या है helping verb है और यहाँ पर do का मतलब करना as a man verb यूज हुआ है तो यह do do देखके आप confused ना होना क्या सल्मान और सारुक सांसाथ फिल्म करेंगे तो simultaneously will सल्मान and सारुक do a movie चली कुछ और example देखते हैं क्या हिंदू और मुसलिम सांसाथ यहार मनाते थे simultaneously did Hindu and Muslim celebrate festival क्या अमीर और गरीब सांसाथ नहीं रहते हैं simultaneously don't rich and poor live क्या भे दूर और cold drink सांसाथ ही पीता था तो simultaneously didn't he drink milk and cold drink क्या आप Hindi और अंग्रेजी सांसाथ नहीं सीखेंगे simultaneously want you learn Hindi and English I hope कि आपको simultaneously word का यूज करना आ गया होगा समझ में अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो like share and subscribe करना न भूले thanks for watching